अलेकुम और रखमत अल्दा मैं आपका दीनिवाई फैसल आज मैं आपको एक एप के एप रिकमेंड करना चाहता हूँ यह आपका नाम है हिसन मुस्लिम जो कि आपके दुआ और असकार के लिए काफी काम आएगा मैं आपका ओन कर रहा हूँ जैसे कि मैं आपको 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 आप और आप इसको ऑडियो से भी सुन सकते हो अगर आपको अरेबिक या फिर कोई लाइंगविज पढ़ने नहीं आती आपको प्ले करके बताता हूं इसमें और एक इन्फोमेशन एक बहुत अच्छा अप्शन दिया गया है कि आप इसको शेर भी कर सकते हो अगर आप टेक्स्ट में शेर करना चाहते हो तो आपको टेक्स्ट में जाने के बाद आप देख सकते हो कि ये दुआ आपको अरेबिक में उसके बाद में उर्दू ट्रांसलेशन दब इसका फिलाल अवेलेबल नहीं है और आपको रोमोन उर्दू के अंदर ये जो है ट्रांसलेटेट भी मिल जाएगी नीचे आपको रेफरेंस मिलेगा और नीचे एप की लिंक आ जाएगी तो इसी तरीके से इसके अंदर आडियो लैंग्विज भी है अगर आप लैंग्विजेस के बात करते हो अगर आपको रोमोन उर्दू नहीं चाहिए तो लैंग्विजेस के अंदर इतर अवेलेबल है इंग्लिश, फ्रेंच, उर्दू और रोमोन उर्दू इसका अप्लिकेशन को और एक बेनिफिट ये है कि इसके अंदर काफी less MB है और इसके अंदर permissions भी काफी कम दियेगे अगर आप इसको app info में अगर जाते हो तो देखिए 35 MB के असपस ही phone storage ले रहा है अगर आप download करेगे तो इससे कम जाएगा और अगर मैं apps permission पर क्लिक करते हो तो ये कोई app permission भी मांगता है नहीं और ये application के अंदर एक benefit ये है कि उपर जो star mark देखर है आपको right hand side पर अगर आप इदर क्लिक करते हो तो ये मेरे favorites दुआ है यानि ये दुआ मैं बार-बार पढ़ता हूँ या फिर इसके में को ज़रूरत पढ़ती है तो आप favorite mark भी कर सकते हो इसका जो है माना उर्दू के अंदर या रोमन उर्दू में लिका हुआ है और ये जो है नीचे same Arabic quotation English के अंदर लिका गया हुआ है मैं उसको एप लेइर करता हूँ ताकि आपको जो है आडियो भी समझ में आएंगी कि कितनी clear audios के अंदर available है लλο हुआ हुआ में लए्ति आपको अर्दू जैसे कि आपने देखा इसके अंदर काफी best audio option दिये गे ताकि आपको समझ में आए आप repeat कर सके प्रोक्लेम कर सके यानि उसको repeat कर सके और उपर आपको search का button दिया गया है कि यहाप अगर आप कोई search करना चाहते हो जैसे भी आप उदर दिया सर्च कर लेते हो आपके सामने आ जाएंगी तो यह best app है जो कि मैं आपको recommend करूंगा और मेरा personal recommendation यह है कि इससे best app अवेलेबल नहीं है क्योंकि इसके अंदर आपको audio और मिलता है कि अगर आपको Arabic पढ़ने में थोड़ी वो तिकत होती है या फिर पढ़ने नहीं आती तो भी आप दुआ कर सकते हैं या फिर बिल्कुल भी जिसको पढ़ने नहीं आता वो इस application को use करके audio से दुआ कर सकते है